इस Excel के वीडियो में आप लोगों को एक छोटा सा Formula के बारे में बताने वाला हूँ। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, यहाँ पर मेरा डेटा है, ठीक है। मेरे बॉस ने बोला है कि यहाँ पर जो कंट्री है इटली, इसका डेटा मुझे चाहिए। तो मैंने क्या करा, डेटा में गया, यहाँ पे आता देखो filter, इस पर मैंने क्लिक करा, filter लग गया यहाँ पर। इसके बाद मैंने इस पर क्लिक करा, उसके बाद मैंने अनसेलेक्ट करा, उसके बाद यहाँ पे मैंने सेलेक्ट करा इटली, then okay button पे क्लिक करा, तो देखो यहाँ पे इटली का पूरा डेटा आ गया। मैंने इसको कॉपी किया और अपने बॉस को दे दिया, ठीक है। फिर दोबारा से उन्होंने बोला कि मुझे अब स्पेन का चाहिए, तो मैंने अगेन filter पे क्लिक करा, इटली से हटाया और स्पेन पे क्लिक करा, then okay button पे क्लिक करा, फिर भेज दिया। यहाँ पे क्या है कि बार बार मुझे filter लगाना पड़ रहा है, ठीक है। तो Excel का एक नया Formula आ गया है, उसका नाम भी filter ही है, ठीक है। तो मैंने क्या करा, इस सारी हेडिंग कॉपी करा और यहाँ पेस्ट मार दिया, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या करा, यहाँ पे जो कंट्री है, ठीक है, उसको मैंने क्या करा यहाँ पे इक्वल टू यूनिक, ठीक है, यूनिक का Formula है, लगा लिया, ब्रैकेट स्टार्ट करा और मैंने क्या करा, पूरे को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद इसका ब्रैकेट क्लोज करा, then enter मारा। तो इसमें क्या हो गया, जो भी आपकी यूनिक वैल्यू थी वो आ गई यहाँ पर, क्योंकि देखो यहाँ पर इटली इटली कई बार आ रखे हैं, तो यहाँ पर देखो यूनिक वैल्यू आ गई है, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या करा, कहीं भी मैंने इसको साइड कर दिया, ठीक है, और मैंने यहाँ पे क्लिक करा और डेटा में गया और यहाँ पे आता देखो डेटा वैलिडेशन, देखो ये देखो ये है डेटा वैलिडेशन, इस पे क्लिक करा, डेटा वैलिडेशन पे क्लिक करा, यहाँ पे गए एनी वैल्यू की जगह लिस्ट पे चूज करा, सोर्स पे गए और मैंने इन सबको सेलेक्ट कर लिया, then okay button पे क्लिक कर दिया। अब देखो यहाँ पे सारे ये आ गए यहाँ पे नाम, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लिखूंगा इक्वल टू filter, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा एरे। एरे का मतलब ये होता है कि आपको क्या चाहिए, मुझे ये सारा डेटा चाहिए यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। इसको फ्रीज करना चाहो तो फ्रीज कर दो, कोमा। अब ये पूछा है कि इसमें से आपको क्या चाहिए, ठीक है। तो मुझे क्या चाहिए, इस सेल में से, ठीक है, फ्रीज कर दिया। इक्वल टू अगर ये इसके बराबर हो, मतलब कि इस सेल में ये इटली हो, तो मुझे वो चाहिए, ठीक है। इसको फ्रीज कर दिया F4 से। उसके बाद इसका ब्रैकेट क्लोज करा और then enter मारा, तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, इटली का डेटा आ गया है, ठीक है। इसको आप छोटा कर सकते हो या बड़ा कर सकते हो, अपने हिसाब से इसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हो, ठीक है ना। इसकी सेल को थोड़ा सा बड़ा कर दो इस तरह से, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे क्या है, अगर यहाँ पे इटली की जगह आपने लिख दिया जर्मनी, तो यहाँ पे देखो जर्मनी का डेटा आ गया, और आपने यहाँ पे चूज करा स्पेन, तो स्पेन का डेटा आ गया। मतलब कि आप जो भी आप सेलेक्ट करोगे उसका डेटा यहाँ पर आपका बड़े आराम से आ जाएगा। मेरे पास देखो एक और क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर ऑर्डर का आईडी है, मैनेजर है और सेल्स है, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर अगर कोई भी पचास हजार से ऊपर की वैल्यू का सेल हुआ है, उसका डेटा पूरा यहाँ पे आ जाना चाहिए। कैसे आएगा, यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू filter, ठीक है। उसके बाद एरे में क्या करेंगे, हम पूरा सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, और F4 से फ्रीज कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद कोमा, उसके बाद इंक्लूड पूछ रहा है। इंक्लूड का मतलब होता है कंडीशन, मतलब कहाँ पे कंडीशन लगानी है, मुझे इस सेल में कंडीशन लगानी है, और F4 से फ्रीज कर दिया। और यहाँ लिखेंगे ग्रेटर देन फिफ्टी ठीक है। उसके बाद इसका क्या करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, देन एंटर मारेंगे। तो देखो यहाँ पे जो भी वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर है उसका डेटा यहाँ पे निकल के आ गया है, ठीक है। अब इसमें आप चाह रहे हो कि टेन थाउजेंड से नीचे जो भी है उसको वो निकल के आ जाए, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे पचास हजार की जगह पे यहाँ पे लेस देन लिखना है और यहाँ पे दस हजार लिख देना है और देन एंटर जैसे ही मारोगे तो दस हजार से वैल्यू जो भी नीचे रहेगी उसका डेटा यहाँ पे निकल के आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप क्या कर सकते हो, filter का यूज कर सकते हो, ठीक है, अपने Excel के अंदर, ठीक है दोस्तों। ये मैंने दो एग्जाम्पल दिया है आप लोगों को filter फंक्शन का। ये वाला वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना और अपने दोस्तों के साथ जरूर से जरूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।